Hello everyone, welcome back to my channel. आज Kiwi Cake बनाने वाले हैं। इसके लिए मैंने ये Vanilla Sponge लिया है, जिसको मैंने तीन लेयर में कट कर लिया है। केक बोर्ड रखने से पहले टर्न टेबल पे या तो वेट टिश्यू या फिर सिलिकॉन मैट का यूज़ करें, इससे आपका केक बोर्ड स्लिप नहीं होगा। केक बोर्ड रखने के बाद मैंने थोड़ा सा इसमें क्रीम अप्लाई करा है। उसके बाद केक की फर्स्ट लेयर रखी है और सोकिंग के लिए मैं डायरेक्ट Kiwi Crush का यूज़ कर रही हूँ, पानी का इस्तेमाल नहीं करा है। थोड़ी सी क्रीम ऐड करेंगे, उसके साथ उसको इवन करेंगे। केक की सेकेंड लेयर रखेंगे, सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। Kiwi Crush से ही हम इसको सोक करेंगे, इससे हमारे केक का फ्लेवर और स्ट्रॉन्ग आएगा। क्रीम ऐड करेंगे। इसके साथ ही जब केक की लास्ट लेयर रखेंगे तो हम उसे नॉर्मल वाटर से ही सोक करेंगे। आप चाहें तो क्रीम में ही क्रश ऐड करके फ्लेवर दे सकते हैं। केक की लास्ट लेयर ऐड करी है, पानी से सोक करने के बाद थोड़ी सी क्रीम ऐड करके क्रम कोट करा है। अगर आप बिगनर हैं तो पाँच से दस मिनट के लिए इसे रेफ्रिजरेट ज़रूर करें, और अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो आप डायरेक्ट फाइनल कोटिंग कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे कर रही हूँ। क्रीम की अच्छी क्वांटिटी लगा के केक को अच्छे से कवर करेंगे। टॉप पोर्शन में भी क्रीम थोड़ी एक्स्ट्रा लगा के केक को कवर करेंगे। जब हम केक को स्मूथ करेंगे तो जितनी एक्स्ट्रा क्रीम है वो स्क्रेप हो जाएगी। यहाँ पे मैंने केक को स्मूथ करने के लिए स्टील का स्क्रेपर यूज़ करा है, आप प्लास्टिक का भी स्क्रेपर यूज़ कर सकते हैं। अब हम टॉप को, टॉप के पोर्शन को स्मूथ कर रहे हैं। कीवी का इफ़ेक्ट और देने के लिए मैंने Neutral Gel लिया है दो से तीन चम्मच, जिसमें मैंने पानी ऐड नहीं करा है। इसमें बस कीवी का क्रश ही ऐड करा है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद टॉप पोर्शन पे ही इसे पोर करेंगे। स्पैचुला की मदद से हल्के हल्के हाथ से फैला लें। आप चाहें तो इसको ड्रिपिंग इफ़ेक्ट में भी दे सकते हैं या फिर मेरी तरह केक को पूरा कवर भी कर सकते हैं। केक को कवर करते वक्त साइड से ध्यान रखें कि आप अपना पैलेट नाइफ या स्पैचुला बहुत ही हल्के हाथों से चलाएं, वरना जो हमारी क्रीम हमने इसे कवर करा है वो बिगड़ जाएगी, वो बाहर आ जाएगी। बॉर्डर देने के लिए आप किसी भी स्टार नोज़ल का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसमें छोटी स्टार नोज़ल ली है, वाइट कलर की ही क्रीम फिल करी है और बॉर्डर बनाया है। बॉर्डर देने से केक का लुक और सुंदर हो जाता है, इसलिए मैंने ऐड करा है। केक को थोड़ा सोबर और एलिगेंट लुक देने के लिए मैंने यहाँ पर आर्टिफिशियल फ्लावर का यूज़ करा है। फ्लावर अंदर डायरेक्ट डिप ना करें, इसके नीचे आप क्लिंग रैप ज़रूर लगाएं, उसके बाद फ्लावर को केक के अंदर फिक्स करें। लीजिए, हमारा केक बन के रेडी है। होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thanks for watching.